कृष्णं वंदे जगद्गुरु विघ्नहर्ता गणेशाय सर्वसिद्धिप्रदायके शिवशक्ति नमो नमः। हमारी संस्कृति में AKSHAY TRUTIYA का दिन बेहद शुभ माना जाता है। इस दिन अबूझ मुहूर्त होने के कारण किसी भी तरह के शुभ कार्य किए जा सकते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख शुक्ल तृतीया तिथि के दिन AKSHAY TRUTIYA मनाई जाती है। यह परम पुण्यशाली तिथि है। इसी दिन भगवान विष्णु के अवतार परशुराम जी की जयंती भी है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा, जाप, दान, पुण्य करने से दोगुना फल मिलता है। गृहस्थ जीवन में सुख, शांति, समृद्धि हेतु इस दिन भगवान विष्णु की पूजा और मंत्र इस तरह से करें जिससे भगवान विष्णु का आशीर्वाद तो प्राप्त होगा ही, साथ में हमारे घर के पितृ भी प्रसन्न होते हैं और शांत होकर आशीर्वाद देते हैं। हमारी गृहस्थी अच्छे से चलती रहती है। मैंने जीवन में कई बार यह AKSHAY TRUTIYA की पूजा की है और अच्छे अनुभव हुए हैं। मैं जो पूजन विधि करते आ रहा हूँ वही अभी आपको मैं बताऊँगा। आप भी ज़रूर करिए, आपको भी अच्छे अनुभव होंगे। मैं सभी गृह साधक मित्रों का शुभचिंतक SHAILESH PATEL, निसर्गोपचार ज्योतिष और वास्तु सलाहकार। मेरे JAY MATAJIDHAM Shailesh Patel YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE ज़रूर करें। अब जानते हैं AKSHAY TRUTIYA का महत्व क्या है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस पावन दिन गंगा स्नान करने से सभी तरह के पापों से मुक्ति मिलती है। घर में आप पानी में गंगा जल को मिलाकर स्नान कर सकते हैं। इस दिन किसी भी कार्य की शुरुआत की जाती है तो उस कार्य में सफलता अवश्य प्राप्त होती है। इस दिन पितृ संबंधित कार्य करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन सोना, चांदी, बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। अब जाने ऐसी परम पुण्यशाली तिथि में पूजन कैसे करें जिससे भगवान विष्णु की, पितृदेवों की कृपा मिले, सभी कष्ट दूर हो और हमारी मनोकामनाएं पूर्ण कर सके। सुबह स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहन ले। घर में सभी जगह गंगा जल छिड़क दे और खुद पर भी और घर के सभी सदस्यों पर भी छिड़क दे। एक बाजोट को घर में स्वच्छ जगह पर रख दे। पूजन करते समय आपका मुख पूर्व या उत्तर की तरफ होना चाहिए, इसका ध्यान रखिए। पीले रंग के ऊन के आसन पर आप खुद बैठ जाए। बाजोट पर पीला वस्त्र बिछा दे और उसी बाजोट के ऊपर कलश स्थापन करें। कलश कैसे तैयार करना है और स्थापन कैसे करना है उसका मेरे यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो है, उसे आप ज़रूर देख लीजिएगा। उस पर विष्णु भगवान की मूर्ति या चित्र को रखें। तांबे के प्लेट में प्राण प्रतिष्ठित विष्णु यंत्र को रख दे। मूर्ति के सामने दो अभिमंत्रित गोमती चक्र रखें। उसके बाजू में एक छोटी मिट्टी की मटकी में अभिमंत्रित सात लघु नारल और सात सिक्के रख दे और सात प्रकार के धान्य से मटकी भर दे।
विष्णु भगवान को हल्दी का टीका लगाए और दोनों गोमती चक्र को भी हल्दी का टीका लगाए। विष्णु यंत्र को भी हल्दी का टीका लगाए। एक चुटकी भर हल्दी मटकी में भी डाल दे। तीन अगरबत्ती जलाए। गाय के घी का दिया करे। दिए में पीली राई को डाल दे। उगल का धूप करे, मिठाई का भोग लगाए और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करे। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ होने के बाद अभिमंत्रित तुलसी माला से ग्यारह माला विष्णु मंत्र का जाप करे। मंत्र है ओम वम विष्णवे नमः, ओम वम विष्णवे नमः, ओम वम विष्णवे नमः। अभी हाथ में थोड़े से चावल और कलश पे रखा हुआ नारियल लेकर क्षमा प्रार्थना करें। क्षमा प्रार्थना मन ही मन बोले, हे विष्णुदेव, आज मैंने जो भी पूजन किया है उसमें मेरी कोई भूल हुई हो तो मुझे माफ़ करे और मेरे जीवन के कष्ट दूर करे, जीवन में सुख समृद्धि शांति देने की कृपा करे। ओम शांति ही शांति ही शांति ही बोलते हुए चावल को बाजोट पर छोड़ दे, नारियल को जमीन पे फोड़ दे। पूजन के बाद चित्र या मूर्ति, यंत्र और तुलसी माला को घर के पूजा स्थान में रख दे। गोमती चक्र और मटकी को बाजोट पे रखे हुए पीले वस्त्र में बांधकर रसोई घर में रखे। सात दिन के बाद इसे घर में से एक बार घुमाकर बहते पानी में विसर्जन कर दे। कलश का पानी घर में सभी जगह छिड़क दे। बचा हुआ पानी और कलश में रखी हुई सामग्री पीपल के पेड़ पे चढ़ा दे। नारियल और मिठाई का प्रसाद घर में सभी लोग खाए। ओम शांति शांति शांति। हमारे यहाँ जगह जगह पर अलग अलग विधियों द्वारा देवी देवताओं का पूजन किया जाता है। कोई भी पूजन विधि हो, सभी पूजन विधि के पीछे का हेतु सबका एक ही होता है कि हमारे जीवन में जो भी बाधाएं कष्ट आती हो उसे ईश्वरीय कृपा प्राप्त करके दूर कर सके और जीवन में सुख समृद्धि और शांति की प्राप्ति कर सके। मैं हमेशा से कहते आया हूँ कि हमारी इस संस्कृति को पकड़ के रखो, गारंटी है आपको जीवन में सुख की प्राप्ति अवश्य होगी। किसी भी देवी देवता की पूजन साधना करने से डरिए मत, चाहे कोई कुछ भी बोले। कोई भी देवी देवता नुकसान नहीं करते, आपको लाभ देते ही है, जिसका कभी-कभी हमें पता भी नहीं चलता। यह मेरे खुद का अनुभव है। मैं आदिशक्ति जगतजननी माँ भगवती से प्रार्थना करता हूँ कि आप मेरे बताई हुई पूजन विधि कर सके और गृहस्थ जीवन को सुनहरा बना सके। मेरी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें। अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE ज़रूर करें। बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे ऐसी ही जानकारी के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा और परिचित लोगों के साथ मेरे वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय माता दी।